सबसे पहले आप सभी को मैं सादर प्रणाम करता हूँ कि आप सदैव मुझे मेरे चाहे अभिनय हो चाहे लेखन हो, आप किन्हीं लोगों के लिए मैं परिचित हूँ, किन्हीं के लिए मैं अपरिचित हूँ, किन्हीं के लिए मैं सुपरिचित हूँ, किसी का मित्र हूँ, किसी का बंधु हूँ, लेकिन आपने तमाम सीमाओं को पार करते हुए सदैव अपना आशीर्वाद, अपनी सराहना और अपनी प्रशंसा से मुझे निरंतर परिष्कृत होने के लिए प्रेरित किया है। ये आपकी सहृदयता का प्रमाण है। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे ही कृपा और आशीष हमारे ऊपर बनाए रखिएगा, क्योंकि मेरा विश्वास कृपा में बहुत है। कुछ लोगों को कर्म से मिलता है, कुछ लोगों को भाग्य से मिलता है, और एक तीसरी श्रेणी Ashutosh Rana के तौर पे है जिनको जो कुछ मिलता है वो कृपा से मिलता है। तो मुझ पर गुरुजनों की, आप जैसे सदमित्रों की कृपा है। अब आप ये कहेंगे कि बड़ी ये विचित्र बात है, लेकिन जैसे अगर हमको कोई लाइट जलानी होती है तो हम टू पिन लगाते हैं, लगाते हैं तो बल्ब जल जाता है, पंखा चल जाता है, थोड़ी बहुत रोशनी हो जाती है। लेकिन जब आपको हाईवोल्टेज चाहिए होता है तो टू पिन से काम नहीं चलता, आपको थ्री पिन लगानी पड़ती है। अगर आप टू पिन लगाएंगे तो आपका जितना घर में लाइट है वो भी फ्यूज हो जाएगी और आप गुप्त अंधकार में सिमट जाएंगे। तो जो प्लस वायर है वो हमारा कर्म होता है, जो माइनस वायर है वो हमारा भाग्य होता है, और जिसे हम न्यूट्रल वायर कहते हैं थ्री पिन का, वो कृपा होती है। तो जब तक आपके कर्म और भाग्य के ऊपर किसी की कृपा नहीं रहेगी, आप विश्वास कीजिए पंखा और लाइट तो जल जाएगा, लेकिन आप हाईवोल्टेज कभी नहीं पा सकते हैं। और हाईवोल्टेज का मतलब ही होता है कि जब रोशनी चमके तो दूर से, किलोमीटरों दूर से आदमी ये कह सके कि देखिए फलां व्यक्ति उस स्थान पर रहता है, वो प्रकाश के वृत्त में। तो बहुत बहुत धन्यवाद, ऐसे ही स्नेह और कृपा हम पर बनाए रखिएगा। जो <clears throat> व्यंग्य की जब बात आई तो आ, लिखने पढ़ने का शौक़ तो हमें आ, शुरू से रहा है, लेकिन मुझे लगा कि अपनी बात कहने के लिए सर्वाधिक मुफीद और सबसे अच्छा तरीका होता है व्यंग्य, क्योंकि व्यंग्य का मतलब ही होता है कि समाज के विकृत अंग को कुछ इस तरीके से लोगों के सामने प्रस्तुत करना कि समाज को वास्तविकता का पता भी चल जाए और समाज को बुरा भी ना लगे, उस विधा को आप व्यंग कहते हैं। तो इस वजह से हमने इस व्यंग का, क्योंकि जब हम लोग छोटे थे तो मौन मुस्कान की मार में उसका जिक्र भी है अपनी बात में। तो हमारे पिताजी ने एक दिन हमसे कहा कि बेटा कनवा से कनवा कहो तो तुरतई जो है रूठ। बुंदेलखंडी में ये है कि कनवा से कनवा कहो तो तुरतई जो है रूठ, अरे हीरे हीरे पूछ लो कि कैसे गई थी फूट। तो ये बिल्कुल वही चीज़ है कि ये धीरे धीरे पूछने का काम है, ये ब्लंट बात नहीं है कि भैया कैसे हो गया था, क्या हो गया था, क्या हो गया कि आपकी जो एक आंख थी दो थी, अब एक बची है, तो वो इत्मीनान से आपको बता देता है। तो उसी प्रक्रिया का एक हिस्सा है मौन मुस्कान की मार। तो बहुत बहुत धन्यवाद।
क्या बात है।